नमस्कार दोस्तों, target with P S Parihar channel में आपका स्वागत है। आज की इस वीडियो में हम लोग बात करेंगे कोरोना की और सिर्फ कोरोना की। कोरोना से संबंधित जितने भी अपडेट्स हैं सभी इस वीडियो में डिस्कस किए जाएँगे। तो आइए शुरू करते हैं। सबसे पहले बात कर लेते हैं कि पिछले 24 घंटे में भारत में संक्रमित लोगों की संख्या कितनी हुई है। तो संक्रमितों की जो संख्या है वो एक हज़ार पैंतीस हो गई है कुल, और अगर टोटल की बात की जाए तो टोटल संख्या सात हज़ार चार सौ सैंतालीस अब हो गई है भारत में। तो भारत में सात हज़ार से ज़्यादा लोग, लगभग पचहत्तर सौ लोग कोरोना संक्रमित हैं और पिछले 24 घंटे में 1035 नए मामले आए हैं। उत्तर प्रदेश में भी संक्रमितों की जो संख्या है कोरोना की वो बढ़ रही है, मगर काफ़ी आराम से बढ़ रही है अन्य देशों की तुलना में, अन्य राज्यों की तुलना में। जिस तरीके से महाराष्ट्र में, दिल्ली में संख्या बढ़ी है और रिकॉर्ड तोड़ तोड़ संख्या बढ़ी है, उस हिसाब से उत्तर प्रदेश की स्थिति अभी काफ़ी संतोषजनक है। उत्तर प्रदेश में आज लगभग आठ कोरोना संक्रमित व्यक्ति मिले हैं और अब जो टोटल संख्या है वो लगभग 443 है। ये तो यहाँ पर लिखा है कि यूपी में कुल 443 संक्रमित और आगरा में सबसे ज़्यादा मामले। तो जो पश्चिमी उत्तर प्रदेश है वहाँ पर कुछ संख्या ज़्यादा है और ज़्यादातर जिले ऐसे हैं जहाँ पर कोरोना संक्रमित व्यक्तियों की जो संख्या है वो 10 से कम है। यहाँ पर देखिए लिखा कि उत्तर प्रदेश में कोरोना वायरस संक्रमित की जो कुल संख्या है वो 443 है। इनमें से सबसे ज़्यादा संक्रमित बानवे जो मरीज हैं वो केवल आगरा के हैं। चौंसठ मामले गौतम बुद्ध नगर के और सैंतीस मामले मेरठ के हैं। संक्रमित की जो संख्या है वो लगातार बढ़ रही है और ये चिंता का विषय है देश की, पूरे प्रदेश की भी है और देश की भी है। इसके बाद में अब बात कर लेते हैं कि प्रधानमंत्री की आज अनेक राज्यों के जो मुख्यमंत्रियों के साथ में वीडियो कॉन्फ्रेंसिंग में मीटिंग हुई थी, वर्चुअल मीटिंग थी ये, और प्रधानमंत्री ने लॉकडाउन को बढ़ाने के लिए सुझाव मांगे थे कि क्या लॉकडाउन 30 अप्रैल तक बढ़ाया जाए या न बढ़ाया जाए। तो ज़्यादातर राज्य ऐसे थे जिन्होंने सहमति दी है कि लॉकडाउन को 30 अप्रैल तक बढ़ा दिया जाए। खास तौर से जो दिल्ली के मुख्यमंत्री हैं अरविंद केजरीवाल, उन्होंने कहा कि 21 दिन के लिए अभी लॉकडाउन और बढ़ाया जाए। देखिए यहाँ पर लिखा है कि भारत में लगातार बढ़ते कोरोना मामलों के बीच शनिवार को प्रधानमंत्री मोदी ने सभी राज्यों के मुख्यमंत्रियों से वीडियो कॉन्फ्रेंसिंग के जरिए बात की। इसमें उन्होंने सभी से इस बात का फीडबैक लिया कि क्या कोविड 19 के प्रकोप को रोकने के लिए 14 अप्रैल को खत्म हो रहे 21 दिनों के लॉकडाउन को बढ़ाया जाना चाहिए या नहीं। इस दौरान प्रधानमंत्री मोदी मास्क या गमछा पहने हुए नजर आए और प्रधानमंत्री ने ये सलाह भी दिया है लोगों को कि ज़्यादा से ज़्यादा आप लोग गमछे का प्रयोग भी कर सकते हैं मास्क में। यहाँ पर आप फोटो देखेंगे प्रधानमंत्री की, ये देखिए प्रधानमंत्री भी गमछे की तरह ही कोई चीज़ मुंह में लगाए हुए हैं, या, या तौलिया हो सकती है या गमछा हो सकती है जिसको मास्क बनाया गया है। और यहाँ पर लिखा भी है केजरीवाल ने दिया लॉकडाउन बढ़ाने के सुझाव, मास्क की जगह गमछे के उपयोग को दे बढ़ावा। तो ऐसा बताया जा रहा है कि बहुत जल्द प्रधानमंत्री राष्ट्र को संबोधित कर सकते हैं और लॉकडाउन के बारे में अपनी नई घोषणा कर सकते हैं। इसके बाद में अब बात कर लेते हैं रेल मंत्रालय की। रेल मंत्रालय के अधिकारियों ने कहा कि अभी कुछ भी नहीं कहा जा सकता कि जो रेलवे का संचालन है ये होगा या नहीं होगा। अगर रेलवे का संचालन होता भी है तो बहुत सारे एहतियात बरते जाएंगे, जिस तरीके से कि जो सोशल डिस्टेंसिंग का इस्तेमाल है वो बोगी में भी किया जाएगा, लोगों को दूर दूर बिठाया जाएगा, मिडिल की जो बर्थ है और जो साइड की लोअर की जो बर्थ है उसको हटा दिया जाएगा और जो यात्री हैं उनका सैनिटाइजेशन किया जाएगा। यात्रियों को कम से कम दो घंटे पहले रेलवे स्टेशन आना होगा। और ये देखिए यहाँ पर लिखा क्या लॉकडाउन के बाद चलेंगी ट्रेनें, रेल मंत्रालय ने दिया जवाब। नीचे यहाँ पर लिखा है कि रेल मंत्रालय ने स्पष्ट किया है कि लॉकडाउन खत्म होने के बाद यात्रा के लिए अब तक किसी प्रोटोकॉल को जारी नहीं किया गया है। मंत्रालय ने कहा कि इस संबंध में निर्णय लेना अभी बाकी है। इस मामले में जब भी कोई फैसला लिया जाएगा तब संबंधित पक्षों को इसके बारे में जानकारी दी जाएगी। चर्चा इस बात की है, यहाँ पर देखिए लिखा हुआ कि अगर 15 अप्रैल से भारतीय रेलवे का संचालन शुरू भी हो गया तो हो सकता है यात्रियों को शताब्दी, राजधानी एक्सप्रेस जैसी फुल एसी ट्रेन में सफ़र करने को न मिले। साथ ही जनरल श्रेणी के कोच भी हटाए जा सकते हैं या शायद ट्रेन की मिडिल और साइड अपर बर्थ को खाली रखा जाए। इसके अतिरिक्त वेटिंग टिकट पर यात्रा करने पर रोक लगाई जा सकती है। हो सकता है कि अन्य ट्रेनों से भी एसी कोच हटा करके सिर्फ स्लीपर कोच लगाकर ऑपरेशन किया जाए, यानी कि कुछ शर्तों के साथ सा, साथ में रेलवे का जो संचालन है ये किया जा सकता है, जिससे जो लोग फंसे हुए हैं अलग-अलग राज्यों में वो अपने घर तक पहुंच सकें। तो ठीक है दोस्तों, ये हो गई आज की कोरोना अपडेट। अगर वीडियो आपको अच्छा लगा हो तो वीडियो को लाइक कर दें। जिन मित्रों ने चैनल को सब्सक्राइब ना किया हो सब्सक्राइब कर लें। पूरा वीडियो सुनने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद।